हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मुझे पता है आप में से ज़्यादातर लोग अच्छा महसूस नहीं कर रहे होंगे, खासकर जो इंडियन यूज़र्स हैं। एक तो इंटरनेशनल एक्सचेंजेस की वेबसाइट यूआरएल ब्लॉक हो गए, ऊपर से यहाँ पे मार्केट भी CRASH होते दिख रही है। तो भैया ओवरऑल ये bitcoin के अंदर चल क्या रहा है? अगर आपने हमारी बातें सीरियसली सुनी होंगी, कल की वीडियो देखी होगी, या पिछले छः महीने से हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे, हमारा टारगेट वहाँ हिट किया और वहाँ पर टेक्निकली एक बहुत स्ट्रॉन्ग जो है रेजिस्टेंस निकल के आता है फिबोनाची का, और वहाँ पे गया और वहाँ से हम रिजेक्ट उसको होता देख रहे हैं। तो जो न्यूज़ आती है एक अलग बात है, bitcoin की ETF एक अलग बात है, लेकिन टेक्निकल्स को सीखना वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वो आपकी मदद करता है कि हम थोड़ा स्ट्रांग होके इमोशन में ना बह के अगर हम शॉर्ट टर्म में देख रहे हैं तो एग्जिट और एंट्री के मौके आपको यहाँ पे देते हैं। अब यहाँ पर हमने कल की वीडियो में आपको ये आइडिया दिया था कि $42,000 को bitcoin टेस्ट करता दिख सकता है और उसने वहाँ टेस्ट किया, वहाँ पे उसको सपोर्ट है और वो कौन सी सपोर्ट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। हमने Bitcoin ETF के ऊपर सारा कुछ बताया कि हो क्या रहा है और अभी क्या अपडेट निकल के आ रही है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन टेक्निकली हिस्टोरिकली bitcoin एक लेवल जो हमने बताया था वहां हिट करने के बाद करेक्ट करता है और 40-50% तक करेक्ट करता है। क्या इस बार ऐसा होगा? हमने कल की वीडियो में वो भी शेयर किया था, हम क्या उम्मीद कर रहे हैं वो भी शेयर किया था। तो बहुत कुछ है आज की वीडियो में bitcoin के प्राइस को लेके बताने के लिए, bitcoin के ETF को लेके बताने के लिए। और यहाँ पर meme coins के लिए लोग हमसे बहुत पूछ रहे हैं, तो हमें लगा चलो 5 meme coins हम आपके साथ में शेयर करते हैं, कहाँ उनकी एंट्री बन सकती है, क्या हमें एंट्री लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, तो उस बारे में भी मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तो बहुत कुछ है आज की वीडियो में, सिचुएशन कैसी भी हो, लोकेशन आपको हमारे यूट्यूब चैनल की मिलेगी। कोई भी अपडेट हो, क्या रात को करनी पड़े, सुबह सुबह करनी पड़े, हम कोशिश करते हैं आपके साथ बने रहने की, आपको टाइम टू टाइम अपडेट करने की। तो आप भी थोड़े एफर्ट्स कीजिए और वीडियो को हमारी लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर भी कीजिए ये वीडियोस, ताकि लोगों को कॉन्फिडेंस आए, ये ना लगे कि भैया हमारे साथ एकदम से हो क्या गया। अगर आपको ये लग रहा है हमारे साथ एकदम से हो क्या गया, 49,000 जाने के बाद 42,000, पाँच सात हज़ार डॉलर का ये डंप कैसे हो गया, उसको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे Bitcoin ETF को लेके क्या सिचुएशन, क्या अपडेट निकल के आ रही है और किसने क्या किया वो आपको समझना ज़रूरी है, ताकि आप समझ पाएँ कि ये सेलिंग प्रेशर आया कहाँ से। क्योंकि Blackrock, Fidelity, यहाँ पे उनके तो पैसे आ रहे हैं, रिटेल इन्वेस्टर भी एंट्री ले रहे हैं। लेकिन एक बात आप हमेशा याद रखिएगा, पच्चीस हज़ार से ये न्यूज़ आनी शुरू हुई थी और पैंतालीस से पचास हज़ार डॉलर यानी कि फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर्स ये हिट कर गया bitcoin का प्राइस, ऑलमोस्ट डबल हो गया। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो इस न्यूज़ का वेट कर रहे थे और जब ये आई या जो ये बड़े-बड़े वेल्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, जिन्होंने पच्चीस तीस हज़ार पे माल बटोरा है, उन्होंने माल बटोरा होगा और वो अपनी फसल काट रहे होंगे, क्योंकि डबल का प्रॉफिट शॉर्ट टर्म में कई लोगों के लिए बहुत बड़ी बात होती है, वो भी दो तीन महीनों के अंदर। लेकिन यहाँ पर Bitcoin ETF को लेके जो इंटरेस्टिंग चीज़ निकल के आ रही है, डेटा सामने निकल के आया, भैया पैसा आया है या गया है। तो सबसे इंटरेस्टिंग क्या बात निकल के आई, जो इनफ्लो हुआ है बिटवाइज, अगर मैं बात करता हूँ वैनेक की बात करता हूँ, Fidelity की, Blackrock की, उनका तो पैसा आया है, लेकिन ग्रे स्केल उसके वहाँ से लगभग 100 मिलियन डॉलर्स का विड्रॉवल हुआ है या सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिला। अब जो नए नए ETF हैं वो तो यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं, लेकिन जो एक्चुअल में जिनको होल्ड करना चाहिए था वो भैया वहाँ एग्जिट कर रहे हैं। लेकिन हम उनको दोष नहीं दे सकते, क्यों? ग्रे स्केल एक बड़ा नाम है, अगर विकिपीडिया पे जाओगे नवंबर 2000 अगर 22 की बात करते हैं तो उसके पास में लगभग साढ़े छः लाख bitcoin के आसपास वो होल्ड करते हैं। अब कई लोगों को अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा, वो एग्जिट करना चाहते होंगे, या कई लोग दूसरे जो बड़े नाम हैं उनके साथ जुड़ना चाहते होंगे, और उसका एक बहुत बड़ा लॉजिकल रीज़न है, उसको समझिएगा। फीस की बात करो तो यहाँ पर क्या ग्रे स्केल हो या दूसरे हो, ग्रे स्केल की सबसे ज़्यादा फीस है ट्रेड करने के लिए, डेढ़ परसेंट, जहाँ पे Blackrock Fidelity zero point two percent पे कर रहे हैं। और अगर बात करते हैं करोड़ों रुपए अगर कोई लगाता है और उसको एक डेढ़ परसेंट, मतलब एक करोड़ किसी ने इन्वेस्ट किया, उसको डेढ़ लाख रुपए अगर देना पड़े फीस फीस में, जिसमें उसने कुछ किया नहीं, तो ऑलरेडी वो नीचे आ गया ना। तो हर कोई सोचता है कि मैं यहाँ से एग्जिट करूँ, दूसरे ऑप्शन देखूँ, तो ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। और इसी वजह से हमें ग्रे स्केल के अंदर से ये आउटफ्लो होता दिखा, जहाँ पे दूसरी जो फंड्स है उनमें इनफ्लो देखने को मिला। तो ये जो है थोड़ा सा टेम्परेरी है, चीज़ें सेटल होंगी, क्या गोल्ड हो या आप दूसरे ETF देखते हैं, दो तीन महीने तक ये सब चीज़ें चलती हैं। ऐसा नहीं होता है कि एकदम से इम्पैक्ट पड़ता है। हाविंग आनी है ना, ऐसा मत सोचिएगा कि हाविंग आएगी तो bitcoin की अगर सप्लाई एकदम से आधी हो जाएगी तो एकदम से bitcoin शूट कर जाता है। पीछे का रिकॉर्ड देखिएगा, आपको एक आइडिया लगता है कि स्लोली और ग्रेजुअली चीज़ें बढ़ती हैं। तो इसमें दो तीन महीने का आपको एक्चुअल में टाइम देना पड़ेगा और फिर आपको एक आइडिया लग सकता है कि यहाँ पर ये Bitcoin ETF का कोई इम्पैक्ट हुआ है या नया पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। एस्टिमेटेड है कि एक डेढ़ साल के अंदर 50 से 100 बिलियन डॉलर का इनफ्लो होगा। अगर ये होता है तो एक लाख छूना कोई बहुत बड़ी बात bitcoin के प्राइस के लिए नहीं है। लेकिन टेक्निकली समझना ज़्यादा ज़रूरी है और हमारी कोशिश रहती है कि हम आपके साथ टेक्निकली बात करें। अब टेक्निकल्स के अंदर बात करते हैं तो क्या निकल के आता है उसको समझिएगा। Bitcoin की अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर $49,000, $48,500 हमारी फिबोनाची की रेशियो थी, हमने रटवा दी होगी और हमने हर वीडियो के अंदर पिछले छः महीने के अंदर जब भी हमने बात करी है कि पचास हज़ार डॉलर आएगा तो ये फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर्स एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आना चाहिए जो कि 0.618। और टेक्निकली फिबोनाची की सबसे इंपॉर्टेंट रेशियो ये मानी जाती है। इसके ऊपर अगर क्लोज करता है तो विद इन नो टाइम आपको पाँच दस हज़ार डॉलर का पंप भी देखने को मिल सकता है अगर वीकली मंथली कैंडल के अंदर क्लोज करता है। अगर नहीं करता है तो आपको ये बार बार यहाँ लेवल पे हिट करता दिख सकता है आने वाले हाफ एक दो महीने के अंदर। तो समझने वाली बात क्या है, हमने कल आपके साथ में ये, मैं इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में बताऊंगा, ये फिबोनाची के कहाँ कहाँ तक गिर सकता है और अभी फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स पे क्यों ये दिख रहा है। लेकिन उससे पहले एक चार्ट आप समझिएगा, और ये कल मैंने आपके साथ में शेयर किया था। फिबोनाची की रेशियोज़ की बात करते हैं। पिछले जब भी bitcoin ने पंप किया है, 2014 के अंदर पंप किया, फिर इसने डाउन कर, करा और फिर फिबोनाची की जो यही रेशियो है, ये कोइंसिडेंस मान लीजिए, टेक्निकल्स मान लीजिए, कितनी इंपॉर्टेंस रखती है 0.618 की रेशियो, इससे आपको आइडिया लगता है। वहाँ तक गया हाविंग से पहले और फिर हमने रिजेक्ट देखा और उसमें लगभग 40% का CRASH देखा था। दूसरी बार जब ये यहाँ से लगभग बीस हज़ार डॉलर पंप किया और फिर हमने इसको लगभग साढ़े तीन हज़ार डॉलर पे देखा और उसके बाद फिर ये रेशियो 0.618 इसके लिए रेजिस्टेंस निकल के आई और जब उसके बाद इसने CRASH किया हाविंग से पहले ये लगभग 50% CRASH किया। अभी फिर सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर्स ये गया, उसके बाद पंद्रह हज़ार डॉलर आया और अभी 0.618 यही रेशियो को ये दोबारा से टेस्ट कर रहा है जो कि forty eight thousand five hundred dollars पे आती है। वहाँ गया और वहाँ से दोबारा रिजेक्ट किया हाविंग से पहले। अब ये ध्यान रखिएगा, हाविंग से पहले ये चीज़ करेक्शन एक्सपेक्टेड थी। और अब मैं आपको इसका चार्ट का बड़ा करके दिखाता हूँ। हाविंग से पहले जब इस रेशियो को ये पार करता है उसके बाद क्या इंपैक्ट पड़ता है। अब ये चार्ट को आप ऑब्जर्व करिए, 0.618 पे रिजेक्ट किया और यहाँ पर अभी जो दो सपोर्ट हैं इसके लिए, एक 50 डे मूविंग एवरेज और एक फिबोनाची की रेशियो 0.5। ये पहला स्टेप है। हमने आपको कल ही बता दिया था कि ये यहाँ तक करेक्ट कर सकता है, फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स तक ये आ सकता है। अब यहाँ पे इसको एक सपोर्ट मिलनी चाहिए क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेशियो है। अगर यहाँ से टूटता है और बुरे हालात होते हैं, अब डेटा के हिसाब से देखते हैं तो 50% भी गिर सकता है। 50% गिरना मतलब 25 से तीस हज़ार डॉलर के बीच में आना। लेकिन हमारे हिसाब से जो अगली रेशियो है 0.382, जो हम पहले भी कई बार बोल चुके हैं, बुरे हालात आए पैंतीस छत्तीस हज़ार डॉलर तक करेक्ट कर सकता है। अगर वहाँ तक आए तो समझ लीजिएगा एक आखिरी अपॉर्चुनिटी आपके लिए bitcoin के अंदर एंट्री करने की होगी। तो इस हिसाब से आप यहाँ पे एंट्री बनाने की सोचिएगा और शॉर्ट टर्म में देख रहे हो तो यहाँ इस लेवल पे नज़र रखिएगा। लेकिन अभी जो यहाँ पे सपोर्ट मिल रही है ये भी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसको ब्रेक करना भी इतना आसान नहीं होगा क्योंकि बड़ी-बड़ी वेल्स और ये सारी चीज़ें यहाँ पे अब इन्वॉल्व हैं। तो ये अब उम्मीद करता हूँ आपको एक पिक्चर क्लियर हो गई होगी। अगर यहाँ सपोर्ट मिलती है तो दोबारा से 0.618 की जो रेशियो है उसको टेस्ट करता दिख सकता है। लेकिन हाविंग भी अगले 100 दिनों के अंदर होनी है, उसके बाद समझ लीजिएगा 100 दिन यानी कि 3 महीने और 3 महीने और अगले 6 महीने में भी अगर पीछे की हिस्ट्री को भी देखते हैं, 6 महीने के बाद में एक जलवा जब शुरू होगा तो 2024 के एंड में आप उम्मीद कर सकते हो ऑल टाइम हाई क्या हम 1 लाख डॉलर भी छू जाएं तो अभी भी हम कोई शॉक्ड नहीं होंगे। तो ये आपको चीज़ें ऑब्जर्व करके चलनी है। बाकी ऑल्ट कॉइन्स डिप में हैं, जो अच्छे ऑल्ट कॉइन्स मिलते हैं आप उनके अंदर एंट्री बनाते रहिएगा। <clears throat> आपको मेरी बातें तो समझ में आ रही हैं ना, चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आपको पता है वीडियो को लाइक कैसे करना है, ये देखो। और अगर सेलिब्रेशन की बात तो है नहीं यहाँ पर, लेकिन क्या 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 करने लगा एआई, क्या करने लगा है, वीडियोस में ऑटोमेटिकली आने लगती हैं सारी चीज़ें। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर कीजिएगा। दोस्तों <clears throat> अब मैं यहाँ पर 5 MEME COIN की बात कर रहा था। तो सबसे पहला कॉइन है और टॉप कॉइन के अंदर आता है वो है Doge coin. Doge coin के अंदर क्या चल रहा है, Doge coin की अगर मैं बात करता हूँ तो 0.808 के नीचे यहाँ पे चल रहा है। दो एंट्री लेवल हैं जिस पे आप फोकस कर सकते हो, एक तो यही है और अभी 0.91 इसके लिए रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ मिल रहा है 0.808 के नीचे एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है, लेकिन एक अच्छी एंट्री देख रहे हो अगर आपको लगता है तो वो एंट्री बनती है 0.07 के आसपास, जहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज की इसको सपोर्ट मिलती है। तो दो लेवल पे यहाँ एंट्री बनाई जा सकती है। अब ये क्यों बनाई जा सकती है? एलॉन मस्क का कहना है पीयर टू पीयर वो कर, उम्मीद कर रहे हैं कि पी टू पी भी आने वाले टाइम के अंदर लॉन्च करते दिखेंगे, पेमेंट इंटीग्रेट करने वाले हैं मिड उम्मीद करें 2024 के अंदर। तो पूरे चांसेस हैं आने वाले दिनों के अंदर जब हो सकता है जब पेमेंट इंटीग्रेट करें तो उनका फेवरेट कॉइन जो बोलते हैं हम Doge coin वो इंटीग्रेट करते दिखें, bitcoin को इंटीग्रेट करते दिखें। तो इसमें पूरा पोटेंशियल है, अगर आप होल्ड भी करते हो तो 2024 में एक अच्छे लेवल पे ये आपको यहाँ से टू थ्री एक्स आराम से देके जा सकता है, ऐसा लगता है। लेकिन यहाँ पर सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करना है, रिस्क को देखना है और उसके बाद डिसाइड करना है। लेकिन यहाँ पर इलॉन मस्क की एक और इंटरेस्टिंग बात थी जो bitcoin को बूस्ट दे सकती है और Doge coin या दो दूसरे MEME coins हैं Doge coin को फॉलो करते देख सकते हैं। इलॉन मस्क का ये कहना है कि वो ओपन है इस आइडिया को कि एक्स के ऊपर वो bitcoin को इंटीग्रेट करते दिखे। अगर bitcoin को इंटीग्रेट करते हैं तो हो सकता है हमें जो है आने वाले दिनों के अंदर वो Doge coin या दूसरे और कॉइन्स को भी इंटीग्रेट करते दिखें। तो एक तो ये इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए अगर Doge coin या मीम कॉइन के आप शौकीन हो या होल्ड करते हो तो ये एक अच्छा कॉइन आपको 2024 में निकल के आ सकता है। दूसरे कॉइन की बात करता हूँ, वो है Shiba Inu. Shiba Inu इस टाइम पे लगभग हज़ार के आस से नीचे चल रहा है, 950 के आसपास चल रहा है। लेकिन दोस्तों अगर ये यहाँ पे मिल रहा है तो हम अभी भी आपको बोलेंगे कि थोड़ा वेट करो। एक इसके अंदर अच्छी जो एंट्री है वो साढ़े आठ सौ के आसपास यहाँ बनती है। अगर साढ़े आठ सौ के आसपास आए तो यहाँ एक एंट्री बनाई जा सकती है। लेकिन जिस हिसाब से इसकी डेवलपमेंट हो रही है और मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हो और यहाँ पे जो चीज़ें निकल के आ रही हैं Shiba Inu को लेके कि जो बर्निंग रेट है उसका वो और ज़्यादा बढ़ गया है। और यहाँ पर लेयर टू ब्लॉकचेन सॉल्यूशन जो शिबेरियम है उसमें भी बहुत सारी डेवलपमेंट चीज़ें हो रही हैं। तो ये ये भी आपको Doge coin या दूसरे कॉइन को फॉलो करता दिख सकता है और आने वाले टाइम के अंदर ये भी अच्छा कर सकता है। लेकिन अगर अच्छी एंट्री देख रहे हो, आपने देखा होगा 200 वीक मूविंग डे मूविंग एवरेज पे इसको यहाँ सपोर्ट मिलती है साढ़े आठ सौ के आसपास और अभी ये यहाँ पे हज़ार के आसपास 50 डे मूविंग एवरेज है, उसको रेजिस्टेंस मिल रही है। तो यहाँ पे ये है। तो अगर एंट्री बनाना चाहते हो यहाँ पे बना सकते हो, लेकिन हमारी स्ट्रांगली जो हम समझते हैं साढ़े आठ सौ के आसपास आए तब बनाइएगा, क्योंकि हमने आपको इसके अंदर 700 के आसपास भी एंट्री बताई थी और उम्मीद करता हूँ आपने हज़ार के आसपास वहाँ पे जो हमारा टारगेट था वो हिट होता देखा, तो उसके अंदर अच्छी एंट्री या कुछ प्रॉफिट कमाया होगा। दोस्तों एक और मीम कॉइन है जिसके बारे में हमसे बहुत लोग क्वेरी कर रहे हैं, तो हमें लगा कि मीम कॉइन की हम जो लिस्ट बना रहे हैं उसके अंदर इसको भी आपको बताया जाए। वो है M M I T, Mango Man Intelligence coin की बात करते हैं। तो ये जो है पहला दुनिया का फ्रूट बेस्ड मीम कॉइन है। अगर इस कॉइन की बात करते हैं तो कॉइन मार्केट कैप पे जाओगे, कॉइन कीको पे जाओगे तो ये वहाँ लिस्टेड है। और अगर इसकी रैंक की बात करते हैं तो साढ़े छः सौ इसकी अभी रैंक चल रही है। यहाँ पर अगर इस कॉइन को देखते हैं तो ओवरऑल सारी चीज़ों को समझोगे तो यहाँ पर इसका इकोसिस्टम ऑलरेडी तैयार है, ऑलरेडी है। क्या है वॉलेट की बात करते हैं, स्वैप की बात करते हैं या ब्लॉकचेन की बात करते हैं, और अभी तक किसी बड़े एक्सचेंज पे ये लिस्ट नहीं है। पैनकेक स्वैप पे मिल जाएगा, एम ई एक्स सी पे मिल जाएगा।
और अगर इसके प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ पर इसके प्राइस के अंदर पिछले साल, ये कॉइन तो पुराना कॉइन है, तो पिछले साल आठ और लगभग 8000% से ज़्यादा इसके अंदर इंक्रीज़ देखा गया था। और अभी की बात करते हैं पिछले एक महीने के अंदर इसके अंदर दोबारे से यहाँ पे हमें एक स्पाइक देखने को मिला है, ढाई सौ तीन सौ परसेंट का ये ऑलरेडी यहाँ पे बढ़ चुका है। अब आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है ये आपको और बढ़ता दिखे, क्योंकि यहाँ पर बिटगेट जो कि one of the biggest exchange है, वहाँ पे ये लिस्ट हो रहा है 15 तारीख को, और हो सकता है इसके प्राइस के अंदर और स्पाइक देखने को मिले और आने वाले टाइम के अंदर और ज़्यादा ये जो है और बड़े एक्सचेंज पे लिस्ट होता दिखे, तो ये भी पॉसिबिलिटी है। तो इस कॉइन पे नज़र बना के रखिएगा। अगर इसके टीम की ओवरऑल देखते हैं तो थोड़ा एक्टिव लगती है, और जो बड़े-बड़े इवेंट्स होते हैं जैसे कि टोकन 2049 की बात करते हैं या आपका दुबई ब्लॉकचेन इवेंट की बात करते हैं, तो वहाँ पर ये जो है लगातार पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं एक्टिवली। तो ओवरऑल देखते हैं तो इस कॉइन पे भी ज़रूर नज़र बना के रखी जा सकती है। 85,000 से ज़्यादा जो है डोमेन रजिस्ट्रेशन है, 1 लाख लोगों से ज़्यादा की इनकी कम्युनिटी है ऑफलाइन भी। तो इस कॉइन को भी आप ज़रूर देखिएगा और इनके बारे में और स्टडी करने की कोशिश कीजिएगा। Floki की बात करते हैं, ये ये सारे जो है बड़े-बड़े एक्सचेंजेस पे लिस्टेड हैं। Floki की बात करते हैं, ये भी टॉप कॉइन्स के अंदर आता है। अभी मीम कॉइन के अंदर बात करते हैं तो 160 इसकी रैंक चल रही है। और इंटरेस्टिंगली Floki अभी जो है एक अच्छे लेवल पे है, लेकिन यहाँ पर आप अभी भी थोड़ा अगर वेट कर लें और आपको ये लगभग 2700 के आसपास मिल जाए तो एक बहुत अच्छी एंट्री हो सकती है। अभी 3-4 दिन पहले आया भी था और एक अच्छी एंट्री लगभग 2500 के आसपास है। 2500 पे एक एंट्री बनाई जा सकती है और यहाँ 3000 के आसपास भी एक एंट्री इसके अंदर बनाई जा सकती है। रिस्क है लेकिन एक बहुत बढ़िया एंट्री 2500 के आसपास मिलती है। और अगर मैं Floki की बात करता हूँ, इलॉन मस्क ने, आपको याद होगा जो Twitter है एक्स, उस पर फोटो लगा दी थी भैया जो ये Floki के नाम से सीईओ ऑफ Twitter या एक्स। तो कुछ अगर ऐसे ट्वीट आ गए आने वाले टाइम के अंदर तो ये भी आपको पंप करता दिख सकता है। एक अच्छी रैली इसके अंदर देखने को मिली थी, लेकिन ये इस टाइम पे 3000 के आसपास इसको सपोर्ट मिल रही है और पहले भी ये इसने यहाँ पे बेस बनाया था। तो दो लेवल पे इसके अंदर एंट्री बनाई जा सकती है, इस पे भी आप नज़र बना के रखिएगा। बाकी दोस्तों अगर मीम कॉइन की बात हो और पेपी की बात ना हो तो ये तो सही नहीं रहेगा। पेपी की बात करते हैं तो अगर बॉटम की बात, अभी रिसेंटली जो इसने लो बनाया था वहाँ से इसने अच्छा जो है स्पाइक किया, लगभग टू थ्री एक्स तक पहुँच गया और अभी भी एक दोबारे करेक्शन यहाँ दिखा रहा है। लेकिन अगर आप एंट्री देख रहे हो तो इसके लिए बहुत बढ़िया एंट्री लगभग 100 या हज़ार zero point double zero double zero ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो समझ लीजिएगा, तो आप समझ लीजिएगा सौ या हज़ार मैं बोल रहा हूँ, वहाँ एंट्री बनाई जा सकती है। एक अच्छी एंट्री लगभग ग्यारह सौ के आसपास भी बनाई जा सकती है। तो यहाँ आ जाए तो इसके अंदर एंट्री बनाई जा सकती है। पेपी की बात करते हैं, इसकी कम्युनिटी की बात करते हैं, तो बहुत एक हाइप हुई थी, लेकिन जब मीम कॉइन बढ़ेंगे तो ये कॉइन भी आपको अच्छा करता दिख सकता है। और अगर ये इस लेवल के आसपास मिलता है तो इसके अंदर भी एंट्री बनाई जा सकती है। इसके टारगेट क्या हो सकते हैं, ये भी तेरह सौ से लेके सोलह सौ के आसपास दिख सकता है और आने वाले टाइम के अंदर हो सकता है ये दो हज़ार भी हो। तो इसके अंदर बीस पचास परसेंट का पोटेंशियल हमें दिखता है, तो इस कॉइन पे भी आप नज़र बना के रखिएगा। बाकी और कोई मीम कॉइन के बारे में या किसी कॉइन के बारे में आप जानना चाहते हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, हम उसके बारे में भी कवर करने की कोशिश करेंगे। और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा, वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और Twitter Telegram को फॉलो कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने जो है लिंक दिया है, उसी से हमें फॉलो कीजिएगा। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।